नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. Kark Rashi वालों, शनिदेव की ढैया हो रही है शुरू। तो ढैया शुरू होने से आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, चलिए जानते हैं विस्तार से। 2023 से लेकर 2025 तक कुंभ राशि में रहेंगे शनिदेव, तो वो अपने ही घर में बैठकर आपके लाइफ में कितना बड़ा बदलाव लाएंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। तो कर्क वालों, महापरिवर्तन होने जा रहा है, क्योंकि कुंभ राशि जो शनिदेव का अपना घर है और अपने ही घर में वो आएंगे, तब क्या होगा। तो सबसे पहली बात देखिए, वैदिक ज्योतिष में न्याय के दाता माने गए हैं शनिदेव, जो कर्मों का फल देते हैं। व्यक्ति जैसा कर्म करता है वैसा ही वो उसको फल देते हैं। खासकर जब ढैया होती है तो इस समय चढ़ती हुई ढैया थोड़ी परेशानी देती है, लेकिन उतरती हुई ढैया काम कर जाए सही तरीके से तो व्यक्ति रा, को राजाओं की तरह ठाट दे देती है। तो 17 जनवरी 2023 को कुंभ राशि में आ रहे हैं शनिदेव शाम पाँच बजकर चार मिनट पर, और यहाँ पर 31 जनवरी को सुबह बारह बजकर दो मिनट पर वो अस्त हो जाएंगे और 6 मार्च तक अस्त रहेंगे। इसके बाद वो एक बार फिर से, अब यहाँ पर देखिए 17 जून 2023 को रात 10:48 से वक्री हो जाएंगे और 4 नवंबर 2023 की सुबह आठ बजकर छब्बीस मिनट पर फिर से मार्गी हो जाएंगे। तो इनका जो चाल है वो अस्त होने से, वक्री होने से, मार्गी होने से हर तरह के चाल का अलग-अलग प्रभाव पड़ेगा। तो शनिदेव आपके ऊपर, आपके जो ढैया है वो चलना शुरू होगी यहाँ से। और शनि ग्रह एक ऐसा ग्रह है जो व्यक्ति को जीवन में अनुशासन भी सिखाता है, न्यायप्रिय बनाता है और एक बेहतर रास्ता भी दिखाते हैं। पहले तो प्यार, फिर दंड देकर भी समझाते हैं। तो सीमाओं में रहकर अगर चीज़ों को करें तो शनिदेव बहुत प्रसन्न रहते हैं। तो कुंभ राशि में शनिदेव, जो कुंभ राशि उनका दूसरा घर है, आएंगे तो क्या होगा? क्योंकि देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें सबसे पहले जो कर्क वाले हैं, कर्क राशि में शनिदेव सप्तम और अष्टम भाव के स्वामी हैं और कर्क राशि वालों आपके अष्टम भाव में गोचर करेंगे, यानी अनिश्चितता का भाव।
इस वर्ष आपको कंटक शनि की ढैया का प्रभाव प्राप्त होगा, यानी आपको अपने ससुराल पक्ष की मदद करने का मौका मिलेगा। आपको कार्यों में कुछ छोटे मोटे व्यवधान दिखेंगे, लेकिन आप अपनी ओर से अगर प्रयास करें तो हर कार्यों में सफलता भी प्राप्त कर लेंगे। चढ़ती हुई ढैया है तो थोड़ा मानसिक तनाव रहेगा, काम को लेकर थोड़ा प्रेशर भी है, लेकिन आप अपनी मेहनत, अपनी चतुराई से हर समस्या से बाहर निकलने में कामयाब हो जाएंगे। ये तो थी कि क्या होगा, आगे भी हम बताएंगे, लेकिन अमूमन क्या होता है। देखिए, जैसे ही शनि की ढैया चढ़ रही है, आपको लगेगा जैसे सर भारी सा हो गया है, एक बुझा बुझा सा मन रहेगा, खुशियां लगेगी धीरे धीरे खो सी रही है, बेवजह आप थोड़े से उदास रहेंगे, स्वास्थ्य की मुश्किलें परेशान कर सकती है, जीवन साथी के साथ रिश्तों में दूरियां आने का वजह भी ढैया बनता है। यहाँ तक कि माता पिता के स्वास्थ्य में मुश्किलें, परेशानियां, संतान प्राप्ति में बाधाएं, ये सभी ढैया में होती है। यानी ढैया में करियर, व्यापार में भी परेशानी होती है, धन की मुश्किलें भी बढ़ाता है और रिश्तों की समस्या भी परेशान करती है। तो इसलिए थोड़ा सा मानसिक तनाव यहाँ पर है, काम को लेकर दबाव भी है, पर मेहनत तो करना होगा। अब देखिए, इसमें अचानक से धन प्राप्ति के योग भी बनेंगे और ससुराल पक्ष से धन लाभ या किसी तरह का सुख की प्राप्ति भी होगी। संतान को लेकर थोड़े बहुत चिंताएं हैं, प्रेम संबंधों में उतार चढ़ाव रहेगा हालांकि, लेकिन जो विद्यार्थी हैं कठिन परिश्रम से आपको सफलता जरूर मिलेगी। अगर कोई भी आवश्यक आपको डिसीजन लेना हो तो कोई बड़ा निर्णय बड़ों से आप लेकर निर्णय सलाह लेकर लें तो ज़्यादा अच्छा है। और अगर आप कुछ मुद्दों पर विचार करेंगे गहन तो बेहतर आप इसके विकल्प आपको मिल पाएंगे। वैसे तो अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो वर्तमान नौकरी में बदलाव के भी योग बनेंगे, यानी एक अच्छा जॉब आपका इंतजार कर रहा है। तो यहाँ पर शनिदेव आपको दे रहे हैं, दे तो रहे हैं पर हमेशा नहीं देते हैं, कभी-कभी तो ले भी लेते हैं। तो थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। देखिए, शनिदेव सप्तम और अष्टम भाव के स्वामी होकर प्रबल मार्केश का काम करते हैं कर्क वालों के लिए। और शनि की ढैया के नाम से आठवें स्थान पर शनिदेव रहेंगे और शनि की स्थिति को ढैया के नाम से भी जानते हैं, यानी कि अष्टम शनि ढैया। अब शनि की दृष्टि आपके दसम भाव, आपके धन भाव, दूसरे भाव और पंचम भाव पर होगा। तो दसम भाव, धन भाव यानी दूसरे भाव और पंचम भाव जो संतान का प्रेम का भाव है, अब क्या होगा कि अचानक से कोई ऐसी घटनाएँ होंगी जो आपको थोड़ा सा सोचने पर विवश कर देगा। कार्यस्थल पर आपको शनिदेव ज़्यादा मेहनत करवाएंगे। हाँ, मानसिक तनाव से बचें तो वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि ज़्यादा तनाव लेने से तो कुछ होना नहीं है। ससुराल पक्ष से धन का लेन देन मत कीजिएगा, चाहे कुछ भी हो जाए। और घर परिवार के लोगों के साथ छोटे मोटे झगड़े होने के भी योग हैं। अगर किसी को उधार दिया है तो पैसा कहीं अटक न जाए। ऐसे में आपको अपनी वाणी पर काबू रखना होगा, नहीं तो नुकसान हो सकता है। और नया कार्य अभी टाल दें, अभी शुरू मत कीजिएगा, नहीं तो फिर आप यहाँ पर फंस जाइएगा। इस बात को आपको ध्यान में रखना होगा। तो कर्क वालों, ये तो थी सिंपल तरीके से कि शनिदेव आपकी लाइफ में क्या बदलेंगे, क्या देंगे और क्या लेंगे। अब दो कदम हम और आगे बढ़ते हैं तो क्या होगा। देखिए, सबसे पहली बात, यहाँ पर अष्टम भाव में शनिदेव जो हैं थोड़ी सी बेचैनी, थोड़ी सी परेशानी देंगे। जो व्यापारी भाई हैं, कर्मचारी या सहयोगी से उतना आपको सपोर्ट नहीं मिलेगा जितना आप चाहते हैं। लक्ष्य से कभी-कभी भटका भी देती है ढैया, और ये आपके साथ हो सकती है। जब आपको छोटी-छोटी इच्छाओं को पूरा करने में काफ़ी समय लगाना पड़े, ऊर्जा लगाना पड़े, तब आप जल्दी मायूस हो सकते हैं, इसका ध्यान रखिएगा। और 30 या 31 जनवरी से 6 मार्च तक अष्टम भाव में अस्त रहेंगे, तो आप इस समय आपके लिए बहुत अच्छा वक्त है। इस समय का फ़ायदा आपको उठाना है, लेकिन गुप्त रोग या संक्रमण जैसी चीज़ें हैं तो थोड़ा सा ध्यान भी रखना होगा खुद का, ठीक है। अब देखिए, सत्रह जून जो विद्यार्थी हैं उनके लिए खासकर 6 मार्च से 17 जून तक का वक्त बहुत अच्छा है। इस पीरियड का आप जितना लाभ उठा सकते हैं लाभ उठाइए। शनिदेव अष्टम भाव में वक्री गति आरंभ करेंगे 17 जून को, तो कोई बड़ा आर्थिक नुकसान हो सकता है, ध्यान रखना है आपको। मन थोड़ा चिड़चिड़ा हो सकता है, इसका भी ख्याल रखना है। 4 नवंबर तक वक्री रहेंगे, फिर मार्गी होंगे, तो 4 नवंबर तक आप ध्यान रखें, इसके बाद स्थिति फिर से बेहतर हो जाएगी। ज़्यादा कष्ट दे शनि तब क्या करेंगे ना, एक स्टील की कटोरी में सरसों का तेल शुक्रवार की रात अपने सिरहाने रखकर सो जाएं और शनिवार के दिन उसमें अपना चेहरा देखकर किसी को दान कर दें या किसी पास के मंदिर में रखा है, तो आपके लिए उत्तम रहेगा। मुश्किलों से बाहर निकल आएंगे। अंत में अगर आप व्यापारी हैं तो किसी पर भी आंखें बंद कर भरोसा मत कीजिएगा, वरना धोखा होगा। पत्नी और संतान की तरफ से भी परेशानी हो सकती है, ध्यान रखिए। खूब शनि मंत्र का जप कीजिए, कर्ज किसी को ना दे, दुश्मनों से सावधान रहें और इससे आपके लिए बहुत अच्छा होगा। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर, सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।